Hey guys, welcome back. So आज की वीडियो में हम बात करेंगे फैंटम के रिसेंट सिनेरियो के बारे में। पास्ट में हमने जब इसको डिस्कस किया था, we have included this particular coin into the list also. उस टाइम पे ट्रेड कर रहा था पॉइंट वन नाइन से लेके पॉइंट टू डॉलर के बीच में। उसके बाद इसने परफॉर्म भी अच्छा किया, पॉइंट सिक्स तक गया था, रफली थ्री एक्स किया, उसके बाद फिर करेक्ट हुआ। हमने पास्ट में फिर एक और पंप देखा इसमें रफली पॉइंट फाइव फोर डॉलर के आसपास तक, एंड उसके बाद फिर काफ़ी ज़्यादा स्टीपली करेक्ट कर गया। इसमें एक मेजर प्रॉब्लम भी आई थी और उस प्रॉब्लम का अभी स्टेटस क्या है, आगे हम उससे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या पोटेंशियल रिस्क हो सकते हैं उस प्रॉब्लम की वजह से, एंड मेजर डेवलपमेंट क्या हुआ है ड्यूरिंग दिस पीरियड, इन सबको हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। स्टार्ट करते हैं वीडियो। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन भी प्रेस कर दो ताकि आपको सारी अपडेट आ टाइम पे मिलती रहे। फैंटम अभी point three triple one dollar पर ट्रेड कर रहा है एज ऑफ now. हमने जब पास्ट में डिस्कस किया तो मैंने आपको रेंज बताई दी थी पॉइंट वन नाइन से पॉइंट टू डॉलर के बीच में उस टाइम पे ट्रेड कर रहा था। उसके बाद इसने अच्छी ग्रोथ दिखाई, पॉइंट सिक्स डॉलर तक गया था एंड उसके बाद फिर करेक्ट हुआ, रफली फिर पॉइंट फाइव फोर डॉलर तक फिर से गया था and then it corrected as well. अब अभी अगर करंट में देखोगे स्टिल अगर आप उस प्राइस के कंपेरिजन में देखोगे तो अभी भी प्रॉफिट में हो आप, लेकिन जो सिनेरियो है उसको डिस्कस करना जरूरी है। तो जो पैनिक फैला था वो मल्टी चेन की तरफ से। पहले मैं आपको इसको ब्रीफली बता देता हूँ कि पैनिक क्या था, प्रॉब्लम क्या थी, उसका भी करंट स्टेटस क्या है, आगे हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर यही इस तरीके से कंटिन्यू हुआ तो क्या हम एक्सपेक्ट करेंगे, वो भी हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। ठीक है, प्रॉब्लम शुरू हुई थी जब मल्टी चेन ने ट्वीट किया कि वो अपने सीईओ को एसेस नहीं कर पा रहे हैं, कॉन्टैक्ट नहीं कर पा रहे हैं, और उसकी वजह से कुछ नेसेसरी सर्वर एसेस के लिए और मेंटेनेंस के लिए जो कीज हैं उनको भी एसेस नहीं कर पा रहे हैं। इसकी वजह से कई सारी चेन्स अफेक्ट हो गई। अब आपको लगेगा कि मल्टी चेन की वजह से कई सारी चेन्स क्यों अफेक्ट हो गई, क्योंकि मल्टी चेन का फंक्शन ही इस तरीके से है। इसको पहले एनीस्वैप बुलाते थे, बाद में उन्होंने रीब्रांडिंग कर ली। ये क्या करता है, क्रॉस चेन लिक्विडिटी प्रोवाइड करता है। अगर आपका कोई कॉइन या टोकन एक चेन पे है, आप इसे दूसरी चेन पे अवेलेबल कराना चाहते हो तो by using this multi chain bridge आप उसको फैसिलिटेट करा सकते हो। सिर्फ मल्टी चेन नहीं, आज की डेट में देखोगे मार्केट में कई सारे और भी ऑप्शंस आ गए, लेकिन सबके टोकन अवेलेबल नहीं है, लेकिन जिन जिन का अवेलेबल है they are doing pretty good. क्योंकि इस तरह के प्रोजेक्ट का ना एक बहुत ही अच्छा खासा रेवेन्यू स्ट्रीम होता है। जब भी कोई असेट को ब्रिज करता है वो ब्रिज की फीस चार्ज करते हैं और वहां से इनको बहुत अच्छी कमाई होती है। सो मल्टी चेन का क्या था कि उसने इतने सारे प्रोटोकॉल्स को, इतने सारे सॉरी प्रोजेक्ट्स को क्रॉस चेन लिक्विडिटी प्रोवाइड कर रखी थी कि इसकी वजह से इसकी बहुत अच्छी खासी इनकम होती थी। इनिशियली जब मार्केट में बहुत ज्यादा करेक्शन आया था, पॉइंट सॉरी तीन डॉलर के आसपास ये ट्रेड कर रहा था एंड इसके बाद इसने दस डॉलर तक एकदम ग्रोथ दिखाई, उससे ऊपर भी गया, फिर उसके बाद दस डॉलर के आसपास नौ से दस डॉलर के बीच में काफी स्टेबल हो गया था, यानी वहां पे काफी एकदम कंसोलिडेट हो गया था। जैसे ही ये न्यूज फैली कि इनका इस तरह का प्रॉब्लम हो गया है तो इमीडिएटली वो token correct sorry coin correct कर गया और काफी ज्यादा डाउन आ गया। इसमें अगर आप देखोगे जो चेन्स का नाम लिया, केक चेन है, पब्लिक मिंट है, डायनो चेन है, रेड लाइट चेन है, डेक्सिट एक था। वैसे प्रोजेक्ट ये बहुत अच्छा है लेकिन हमने इसको कभी डिस्कस नहीं किया इसी रीजन की वजह से, because it was featured in the affected list. HPB, Onus, Omax, Findora and Plank. उसके बाद कई सारे प्रोजेक्ट के डिपॉजिट एंड विड्रॉल बाइनेंस ने बंद कर दिए थे because वो मल्टी चेन के इसी इवेंट की वजह से, इवेंट इन द सेंस इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम की वजह से अफेक्ट हो रहे थे। अब आपको लगेगा जब फैंटम का इसमें नाम नहीं है, why we are discussing it, there is a pretty good pretty good reason for that. Phantom ने क्लैरिफाई भी किया इमीडिएटली आफ्टरवर्ड्स कि हमारा इसमें नाम नहीं है एंड हमारे जो असेट हैं they are normal and they are functioning very well, so we are not affected at all. लेकिन जो फैंटम का ब्रिज है, आप फैंटम की वेबसाइट पे जाकर उसका ब्रिज ओपन करना, that whole bridge is powered by the multi chain itself. Even आपको लाइक नियर अबाउट आप ऐसा समझ लो, रफ फिगर में आपको बता फोर्टी परसेंट तक जो टोकन्स हैं उनके जो क्रॉस चेन लिक्विडिटी अवेलेबल हुई है वो मल्टी चेन की वजह से। इवन फैंटम के नेटिव असेट की जो क्रॉस चेन लिक्विडिटी अवेलेबल कराई उन्होंने मल्टी चेन को यूज करके, तो बहुत अच्छा खासा सॉलिड रीजन है इसकी वजह से पैनिक हो जाने का। स्टिल ये प्रॉब्लम ओवर नहीं हुई है, पर मल्टी चेन अभी भी अफेक्टेड है, अभी भी तीन डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है। वैसे अगर इसका सीईओ से दोबारा कांटेक्ट हो जाए, पहले तो ये मतलब हो जाता अगर तो बहुत अच्छा है। वैसे बोला गया कि वो अरेस्ट हो गया है इनडेफिनेट टाइम के लिए, कोई नहीं बता सकता कब तक रिलीज हो, एक महीने में रिलीज हो जाए, दो महीने में, इवन लाइक बुलरन भी निकल जाए तब तक ना निकल पाए। So we can not say anything about it. But इसके कई सारे पीयर में ऐसे भी प्रोटोकॉल्स हैं, यानी ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो बहुत अच्छा कर रहे हैं, जिनमें बहुत अच्छा पोटेंशियल है, because जो लीडिंग प्रोजेक्ट है उसमें इतने ज़्यादा प्रॉब्लम आई है, तो इस वजह से उनका रेवेन्यू स्ट्रीम और भी ज़्यादा बढ़ा है। जल्दी हम एक जो एक कॉइन है जो काफ़ी अच्छे लेवल पर स्टेब्लिश्ड है इसी पर्टिकुलर कैटेगरी में, उसको मैंने प्रीमियम में भी रिकमेंड किया था because fundamentally काफ़ी वेल ऑफ है, मल्टी चेन के साथ इंटीग्रेशन है, उसको हम जल्दी डिस्कस करेंगे नॉर्मल वीडियो में। I try to discuss it by tomorrow itself. So multi chain अगर आपने बाई कर रखा है, इवन आप होल्ड uh, करने का डिसाइड कर रहे हो, तो आप बिल्कुल अनसर्टेन जोन में हो अभी, कोई पता नहीं कब तक वो रिलीज होगा और होगा भी या नहीं। सो uh, आपके पास बेहतर ऑप्शन ये होगा कि आप किसी दूसरे कॉइन में मूव कर जाओ। इवन इसी के पीयर में जो अदर कॉइन्स हैं, I will discuss one particular coin with you, अगर आप चाहो तो उसमें मूव कर सकते हो, that that will be your choice. Other than that क्या क्या डेवलपमेंट हुआ अभी इसमें, क्या है देखो ये तो रिस्क था, ठीक है, लेकिन अभी भी ये रिस्क ओवर नहीं हुआ, अभी भी इनके रिलायंस मल्टी चेन पे बहुत ज़्यादा है। अगर इन फ्यूचर इन्होंने इसको थोड़ा सा मूव आउट नहीं किया, यानी दूसरे आ, किसी प्रोजेक्ट पे डिपेंडेंसी नहीं बनाई रादर देन मल्टी चेन, और अपना खुद का ही इस लेवल पे डेवलप नहीं किया, तो फिर दिक्कत हो जाएगी इनको आगे चल के, और दिक्कत हो जाएगी इन द सेंस अगर ये मल्टी चेन अफेक्टेड रहता है तो डेफिनेटली इसका निगेटिविटी फैंटम को भी झेलनी पड़ेगी। सो, ये चीज़ भी अपने माइंड में रख के चलना कि जब तक ये डिपेंडेंसी कम नहीं होती तब तक एक काइंड ऑफ लाइक कंसर्न बना रहेगा फैंटम में। फैंटम ने अपना मेननेट रिलीज किया गो ओपेरा one point one point two R C dot point five इसका नाम दिया है, एंड इसके कुछ हाईलाइट्स भी यहाँ पे शो शो किए हैं because इसमें uh, कई सारी चीज़ें उन्होंने मोर लाइक फास्ट बना दिए हैं और ज़्यादा एसेसिबल बना दिए। अदर देन that उन्होंने काफ़ी अच्छा एक इंटरेस्टिंग सिनेरियो क्रिएट किया था that is gas monetization. Gas monetization में उन्होंने क्या बोला था, जितने भी डीफाई एप्लीकेशन हैं, जो डिफाई एप्लीकेशन फैंटम पे अवेलेबल है या फिर फैंटम के नेटवर्क को यूज़ कर रहे हैं, जितना भी फीस जनरेट करती हैं, अब जिसके पास जितने ज़्यादा यूजर्स होंगे उसको यूज़ करेंगे उतनी ज़्यादा उनकी फीस जनरेट होगी। जितना ज़्यादा वो फीस इसके लिए फैंटम के लिए जनरेट करते हैं उसका 15% जो प्रपोर्शन है वो उसको वापस दे देंगे, यानी उस डिफाई एप्लीकेशन के जो भी मैन है, यानी चाहे वो ट्रेजरी है उसकी, चाहे जो भी उसका ओनर है उसको दे देंगे। सो इससे क्या होगा ना, ज़्यादा से ज़्यादा जो डिफाई एप्लीकेशन है वो अपनी अवेलेबिलिटी फैंटम की ब्लॉकचेन पे कराना चाहें। That is a pretty good move. Next Anchor को जो जो एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म है उस पर इसकी लिक्विडिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है और इवन इसकी अवेलेबिलिटी फैंटम चेन पे, so that is also quite positive for this one. Fantom की अगर आप आ, आज में देखोगे टीवीएल तो दो सौ एक दशमलव छः मिलियन डॉलर की है, which is not very good actually, okay okay है। एक टाइम था जब इसके पास लगभग सात से साढ़े सात बिलियन डॉलर की जो टीवीएल है वो हुआ करती थी, but as of now TVL काफ़ी कम है। एक और इसने माइलस्टोन अचीव किया, 10 मिलियन एफटीएम अभी तक बर्न हो चुके हैं। ये हमने पहले भी इसके फंडामेंटल एनालिसिस की वीडियो में भी डिस्कस किया था। फैंटम धीरे धीरे करके जो हर ब्लॉक में क्या करता है, इसको बर्न भी करता है, जो फैंटम की क्वांटिटी है उसको एक सर्टेन प्रोपोर्शन, और इसकी वजह से क्या होगा, लॉन्गर टर्म में अगर देखा जाए तो फैंटम डिफ्लेशनरी नेचर का हो जाएगा, जितना ज़्यादा यूज होगा उतना ही ज़्यादा बर्न होगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, फैंटम आगे चल के इस पर डिफ्लेशनरी प्रेशर आ जाएगा। इसीलिए हमने अप टू 65x का from point one nine to point two dollar की रेंज से इसका टारगेट प्राइस रखा था टिल नेक्स्ट बुल रन। अगर ये इसका अडॉप्शन इसी तरीके से कंटिन्यू होता है, ये इसी तरीके से मेजर मेजर से उठाते जाते हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा ये प्लेटफॉर्म यूज, इसकी ब्लॉकचेन यूज हो, तो उतना ही ज़्यादा ये बर्न होगा, उतना ही ज़्यादा प्राइस में स्कार्सिटी भी क्रिएट होगी। और other than that there is a lot of optimism around that particular ecosystem also. So दोनों ही फैक्टर रहेंगे कि इसके लिए आगे चल के बेहतर रहेगा ये ये सिनेरियो। एज ऑफ now अगर आप देखोगे यहाँ पे जैसे दिखा रहा है कि सर्कुलेटिंग सप्लाई 2.79 बिलियन है एज ऑफ now circulation में, बट uh, अगर टोकन अनलॉक्स के अकॉर्डिंग देखोगे तो सप्लाई सर्कुलेशन में है that must be यहाँ पर अनलॉक सप्लाई दिखा रहा है 3.04 बिलियन। सो uh, फिर भी अगर देखा जाए तो ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है, रफली 4 टू 4.5% सप्लाई है जो अभी तक लॉक्ड है और सर्कुलेशन में आएगी, and according to unlock sorry token unlocks. And coin market cap पे एक्चुअली uh, थोड़ा ज़्यादा पोर्शन दिखा रहा है, लेकिन we can have that benefit of doubt, क्योंकि कॉइन मार्केट कैप पे कई बार होता है कि सप्लाई बहुत टाइम तक अपडेट नहीं होती है, जो डेटा है वो अपडेटेड नहीं होता है। सो that's fine, even अगर अपडेटेड नहीं है तब भी मोस्ट ऑफ the supply circulation में है। So because of supply issuance, यानी सप्लाई का सर्कुलेशन में आने की वजह से, सप्लाई इन्फ्यूजन की वजह से प्राइस डाइल्यूशन का जो रिस्क uh, है वो इसमें कम है, लेकिन एक पर्टिकुलर रिस्क है जो कंटिन्यू रहेगा, that is because of multi chain.
Let's see what they do in future. अगर वो इससे रिलायंस अपना कम कर लेते हैं, मल्टी चेन पे जो इनकी डिपेंडेंसी है उसको कम कर लेते हैं, वो डेफिनेटली इसके लिए लॉन्गर टर्म में बहुत अच्छा पॉजिटिव मूव रहने वाला है। वैसे अगर आप देखोगे तो फैंटम काफ़ी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, इवन ये डेक को भी यूज़ करता है जो काइंड ऑफ लाइक एक राइवल टेक्नोलॉजी है ब्लॉकचेन की, उसको भी यूज़ कर रहा है। सो ओवरऑल अगर देखें सिनेरियो काफ़ी पॉजिटिव है, बस मल्टी चेन की वजह से अगर कोई खतरा ना आए तो still the target will remain the same. Thanks for watching the video.